तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम अंडा का सब्ज़ी बनाएंगे। आप लोग अंडा का सब्ज़ी कैसे बनाते हैं, आज मैं नए तरीके से अंडा का सब्ज़ी बनाना सिखाऊंगी। आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का recipe शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने अंडा लिया है। अंडा को सबसे पहले बॉईल करना है। बॉईल करते समय थोड़ा सा नमक डालकर बॉईल करना है, तभी अंडा जल्दी भी हो जाएगा और खाने में भी टेस्टी थोड़ा सा लगेगा। अभी तो अंडा अभी उबल रहा है, तब तक हम मसाला बनाएंगे। मसाला में लिया है मैंने प्याज। प्याज यहाँ पर तीन चार प्याज यहाँ पर इस तरीके से मैंने काटा है। इसको थोड़ा सा इस तरीके से मैश कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। आप यहाँ पर कहेंगे अंडा के लिए इतना सारा प्याज, इस तरीके से बनाइए फ्रेंड्स। अंडा में आज का जो तरीका है अंडा का नया तरीका है, इसलिए मैंने प्याज को थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला है। तो यहाँ पर मैंने लहसुन को भी काट लिया है और hara mirchi को भी इस तरीके से काटा है। इसके साथ में ये मसाला बनाएंगे। मसाला में एक चम्मच jeera और थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा जावित्री, थोड़ा सा इलायची, थोड़ा सा दालचीनी, थोड़ा सा इसमें लौंग डालना है। इसके साथ में एक chakrafull. ये सारा khada masala को थोड़ा सा यहाँ पर भून लेना है, हल्का सा भूनना है यहाँ पर। इस तरीके से khada masala डालकर अंडा करी को बनाएंगे तो इसका टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आएगा। और हमने जो यहाँ पर जावित्री का यूज़ किया है ये डाइजेशन में बहुत ही हेल्पफुल करेगा और पाचन तंत्र में आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको दूर कर सकता है। तो यहाँ पर khada masala को इस तरीके से पीस लिया है। ये देखिए इस तरीके से यह भी पीसा है। यहाँ पर अभी अंडा भी बॉईल हो गया है, इसको अभी कट लगाएंगे। इस तरीके से दो दो पीस करके इसको कट लगाना है। तो चलिए यहाँ पर अंडे को, सारे अंडे को मैंने दो दो पीस करके काट लिया है। यहाँ पर अब एक पैन चढ़ाएंगे गैस के ऊपर। अब यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा तेल। तेल को यहाँ पर बढ़िया से गरम करना है, धुआं आने तक गरम करना है। अब इसमें डाल देना है एक एक करके एक कटा हुआ अंडा को। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं अंडा का सब्जी बिल्कुल नया तरीके से बन रहा है। एक नया तरीका, सीक्रेट तरीका आप लोगों को यहाँ पर मैं बताऊंगी। अब यहाँ पर डालना है स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा haldi और थोड़ा सा एक कूटा हुआ गरम मसाला का पाउडर डाल देना है। इसको क्या करेंगे, उलट पलट करके इसको इस तरीके से फ्राई कर लेना है।
यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा, खाया भी होगा, अंडा को जिस तरीके से बनाएंगे अंडा टेस्टी लगती है। लेकिन आज का जो बनाने का तरीका है वो बिल्कुल अलग है, डिफरेंट है। इस तरीके से आप लोग बनाकर एक बार देखिए फ्रेंड्स, उंगलियां चाटते रह जाएंगे और बार-बार इस अंडा सब्जी को याद करेंगे। तो यहाँ पर अंडा अभी हो गया है, इसको प्लेट में निकाल देना है। यहाँ पर और एक बात कहूँगी, यहाँ पर जैसे कि अंडा का सब्जी, अंडा का भुजिया, egg omlet curry, बहुत सारा वीडियो अंडा का वीडियो मैंने अपलोड किया है बनाकर, आप लोग उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, पैन में फिर से इसी पैन में और थोड़ा सा तेल डाल देना है। तेल गर्म हो जाए फिर इसमें डाल देना है कटा हुआ लहसुन, कटा हुआ hara mirchi, प्याज, ये सब डालकर इसको बढ़िया से पका लेना है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये वीडियो कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें, शेयर करें। और आप लोग लाइक करेंगे तो हमको पता चलेगा कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है। नहीं अच्छा लग रहा है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये अभी हो गया है। इस स्टेज में मैं डालूँगी थोड़ा सा यहाँ पर kadipata, जो कि इसको मीठा नीम भी कहा जाता है। kadipata डालकर आपने कभी बनाया है या नहीं, कमेंट करके आप बता सकते हैं। तो चलिए इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है ताकि ये जो प्याज है ना ये जल्दी थोड़ा सा पक जाए। अब यहाँ पर जाएगा एक कूटा हुआ गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसको भी थोड़ा सा पका लेंगे, तीन से चार मिनट इसको पका लेना है, बढ़िया से इसको कलर आने तक पकाएंगे। अब इसमें जाएगा सीक्रेट चीज़, मैंने जो नया तरीका बताया था ये है besan. यहाँ पर ध्यान में रखना है, besan को कच्चा besan इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। पहले besan को भून कर इसमें डालना है। पहले बढ़िया से भून लेना है। भून कर मैंने इसमें दो चम्मच besan डाला है ताकि इसमें स्वाद अच्छा आए। कच्चा besan डालेंगे तो इसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, खाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ पर क्या करूँगी मैं, फिर से इसको एक दो सेकंड इसको फिर से पकाऊंगी। तो चलिए ये अभी पक गया है, बिल्कुल सूखा दिख रहा है, आप लोग देख पा रहे हैं। इसी स्टेज में यहाँ पर डालूंगी मैं पानी। आपको जितना भी ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से ये अंडा वाला झोल आप बना सकते हैं। मुझे इतना चाहिए तो मैं इसी हिसाब से झोल बनाऊंगी। आपको जितना ग्रेवी चाहिए या झोल चाहिए उसी हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। नमक का कम ज़्यादा हो तो इसमें आप डाल सकते हैं। इसको और थोड़ा सा पानी डालकर इसमें इसको और थोड़ा सा उबालेंगे, फिर इसमें डाल देंगे अंडा को। अंडा को डालकर भी फिर से उबालना है, दो तीन सेकंड के लिए इसको उबालना है, फिर इसको निकालना है।
यहाँ पर आप लोगों को पता चल रहा होगा अंडा का नया तरीका तो बन गया है। इसमें सीक्रेट चीज़, नया चीज़ आप लोगों ने क्या देखा फ्रेंड्स? तो सीक्रेट चीज़ तो मैंने डाला है, besan डालकर इसको बनाया है। इसमें थोड़ा सा besan को भूनकर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है और गाढ़ापन भी झोल में बहुत ही अच्छा देता है। तो इसमें सबसे ख़ास बात है मसाला में। मसाला में khada masala वगैरह डालकर तो बनाया जाता है, लेकिन मैंने इसमें डाला है kadipata और besan. इसका कम्बिनेशन बहुत ही अच्छा आता है। एक बार आप लोग इसको बनाकर ज़रूर खाइएगा। तो यहाँ पर अभी मैंने अंडा को डाल दिया है। अंडा को डालकर इसको दो तीन मिनट फिर से पका लेना है। फिर से पकाने के बाद गैस को यहाँ पर मैं ऑफ करूँगी। यहाँ पर आप एक चीज़ देख पा रहे हैं, इसमें मैंने जितना भी पानी डाला था झोल के लिए वो जितना कम हो रहा है, इसका कलर बढ़िया से निखर के आ रहा है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बन रहा है। तो फटाफट से इसको अभी सर्व कर लेना है। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा फ्रेंड्स? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye, take care.